देखिए दोस्तों, मैंने आज एक normal tv को Android TV में कन्वर्ट करा हूँ। आप यहाँ पे देखिए, सारे जो चीज़ें एंड्रॉयड के अंदर होती है, यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम, सारे चीज़ आपको इसके अंदर मिल जाती है, क्योंकि एक normal tv है और इस normal tv को Android TV में कन्वर्ट करा हूँ। इसका सारे प्रोसेस जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो के अंदर मैं इस 24 इंच सैमसंग का LED TV को Android TV में कन्वर्ट करने वाला हूं। अगर आपके पास 24 इंच का कोई भी किसी भी कंपनी का ओरिजिनल टीवी हो और इस टीवी को आप Android TV में कन्वर्ट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एक नॉर्मल LED TV को Android TV में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या-क्या मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ती है और उस सारे मटेरियल्स को कैसे टीवी के अंदर इंस्टॉल करके एक normal tv को Android TV में कन्वर्ट किया जाता है। अभी हमारे सामने एक सैमसंग का 24 इंच नॉर्मल LED TV है, जिसका मॉडल नंबर भी आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे साफ-साफ आपको देखने को मिलेगा। जो मॉडल नंबर है U A twenty four H four zero zero three A R. तो इस टीवी के अंदर जो मेन मदरबोर्ड लगा हुआ है वो मदरबोर्ड डेड हो चुका है बिजली गिरने के बाद। मैं आपको यहाँ पे खोल के दिखाता हूँ। इसके अंदर टोटल दो मदरबोर्ड लगा हुआ है, एक तो पावर सप्लाई सेक्शन और एक हमारा कंट्रोलिंग सिस्टम। यहाँ पे देखिए, ये जो बोर्ड है, इस बोर्ड का मेन आईसी ख़राब हो चुका है। अगर हम इस बोर्ड को रिप्लेसमेंट करने जाएंगे तो लगभग दो हज़ार रुपीज़ खर्च हो जाएंगे। लेकिन कस्टमर ने मेरे को ये बताया कि इस टीवी को Android TV में कन्वर्ट करने के लिए, तो मैंने इस टीवी को Android TV में कन्वर्ट करने के लिए मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ यूनिवर्सल टाइप का ये यूनिवर्सल एंड्रॉयड मदरबोर्ड। इसके साथ साथ जो है इसके अंदर वन जी बी रैम है, एट जी बी स्टोरेज है और इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स ऐसा भी है जो कि आपको एक एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के जैसे मिलता है और Android TV के अंदर जो मिलता है वो सारे फीचर्स इसके अंदर अवेलेबल है। देखिए, अभी जो हमारे इस मदरबोर्ड के साथ दो रिमोट मिलता है, लेकिन कभी-कभी जो हमारे पास ये मदरबोर्ड आती है वो सिंगल रिमोट के साथ भी आती है। ये वाला एक रिमोट कभी-कभी मिलता है, कभी-कभी दो रिमोट मिलता है। और उसके बाद इसको लगाने के लिए एक साइड का पट्टी भी मिल जाती है। उसके बाद हमारा ये मेन मदरबोर्ड जो कि एंड्रॉयड में कन्वर्ट हो जाएंगे। किसी भी टीवी के अंदर अगर आप इस मदरबोर्ड को लगाओगे तो वो normal tv से Android TV में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर आप इस मदरबोर्ड को ख़रीदना चाहते हो अपने टीवी के अंदर लगाने के लिए, तो आपको ये मदरबोर्ड हमारे ऑनलाइन स्टोर से मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और अगर आप गूगल पर सर्च करोगे कि दीप Electronics LAB online store, वहाँ पे आपको इस मदरबोर्ड को कैसे ख़रीदना है और ख़रीदने का लिंक भी आपको मिल जाएंगे। तो जिसको भी ज़रूरत है इस मदरबोर्ड को जाके परचेस कर सकते हो। अब बात आती है कि हम इसको इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस अगर आप जानना चाहते हो और देखना चाहते हो तो जल्दी इस वीडियो को नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। देखिए, इस मदरबोर्ड का नंबर यहाँ पे आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा, S three six eight A one point five. ये वन जी बी और एट जी बी वाला वेरिएंट है। तो इसको इसके अंदर इंस्टॉल करने के लिए हमारे पास दो तीन तरीका होते हैं। अगर किसी भी टीवी के अंदर हमारा ये पावर सप्लाई सेक्शन नहीं होता है तो हम लोग अलग से अडेप्टर लगाता हूँ। यहाँ पे 12 वोल्ट इनपुट करने के लिए जैक दिया गया है, लेकिन मैं इसके अंदर इस मदरबोर्ड को इंस्टॉल करने के लिए यही पावर सप्लाई को मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ। इसके लिए हमें तीन वायर्स की ज़रूरत पड़ेगी और हमारा दो बेनिफिट हमें इसके अंदर से मिलेंगे। एक तो इसके अंदर जो बैकलाइट लगा हुआ है वो बैकलाइट इस पावर सप्लाई के साथ ही जुड़ा हुआ है, तो हम अगर इस पावर सप्लाई को इसके साथ जुड़ेंगे तो हमें अलग से बैकलाइट ड्राइवर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके टीवी के अंदर ड्राइवर सेक्शन नहीं है तो आप एक काम कर सकते हो, हमारे पास all in one backlight driver मिल जाती है, उसको लगा देंगे तो ठीक हो जाएंगे। उसके बाद हमें इसके साथ कनेक्शन करने के लिए एक एल बी डी एस केबल की ज़रूरत पड़ेगी। ये भी L B D S cable हमारे ऑनलाइन स्टोर पे मिल जाएंगे। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको इंस्टॉल कैसे करेंगे और सारे कनेक्शन वगैरह कैसे करेंगे। तो हम सबसे पहले हम इस मदरबोर्ड को निकालेंगे। ये जो हमने मदरबोर्ड और L B D S connector या केबल को निकाला हूँ, इन दोनों का कोई काम नहीं है इसको Android TV में कन्वर्ट करने के लिए, तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। उसके बाद मैं इसका जो पावर सप्लाई सेक्शन है इसको बाहर निकालता हूँ। पावर सप्लाई सेक्शन को निकालने के बाद आपको ये देखना होता है कि इसके अंदर से आउटपुट वोल्टेज कितने कितने निकल रही है। तो क्योंकि हमारा ये एंड्रॉयड मदरबोर्ड 12 वोल्ट पर चलती है तो हमें इस बोर्ड से इस मदरबोर्ड को 12 वोल्ट पावर सप्लाई देना है। लेकिन जब मैंने इस पावर सप्लाई को अच्छे से देखा कि इसके अंदर से जो आउटपुट वोल्टेज है वो 13 वोल्ट निकल रहा है। यहाँ पे सीधा सीधा आपको यहाँ पे देखने को 35 जो मिल रहा है ना दोस्तों, ये बैकलाइट के लिए है, लेकिन हमारा इन ये जो कनेक्टर है ये पावर सप्लाई के लिए है। और इस पावर सप्लाई का जो डेटा डेटा है यहाँ पर लिखा हुआ है, कौन सा पिन से कितने वोल्टेज निकलेंगे वो सारे जानकारी इस जगह पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 13 वोल्ट आउटपुट निकल रही है। तो 13 वोल्ट अगर हम इसके अंदर देंगे तो ये ख़राब होने का चांसेस रहता है। तो इसको स्टेप डाउन करने के लिए एक मैं बाक कन्वर्टर को इस्तेमाल करने वाला हूँ। ये जो बाक कन्वर्टर है दोस्तों, ये बाक कन्वर्टर हम इसके अंदर लगाएंगे तो इस पावर सप्लाई बोर्ड से 13 वोल्ट यहाँ पर इनपुट होगा और इसके आउटपुट से हमारा 12 वोल्ट इस मदरबोर्ड को जाएगा। और इसके साथ हमें और एक कनेक्शन करना होगा इनेबल के लिए। यहाँ पे देखिए जैक के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है पावर ऑन ऑफ के लिए 6 नंबर पिन हमारा काम पे आते हैं। तो 6 नंबर पिन के साथ हम जुड़ देंगे। यहाँ पे जो 6 नंबर पिन है दोस्तों, इस 6 नंबर पिन के साथ यहाँ पे देखिए बैकलाइट इनेबल के लिए बी एल लिखा हुआ है इस मदरबोर्ड के अंदर, तो इस बी एल के साथ जोड़ देंगे। चलिए इस कनेक्शन को मैं सबसे पहले कर देता हूँ, उसके बाद मैं इसके अंदर इन दोनों को इंस्टॉल करूंगा और सारे जो हम कनेक्शन करेंगे और इसका जो कौन सा कहाँ पे हम वायर को जोड़ेंगे माइक्रोस्कोप के जरिए आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, जहाँ पे हमारा ये जो कनेक्टर लगा हुआ है पावर आउटपुट होने के लिए, तो इसके पीछे जब मैं सोल्डरिंग करने जा रहा था कनेक्शन का, तो यहाँ पर देखिए ट्वेल्व वोल्ट तेरह वोल्ट लिखा हुआ है और तेरह वोल्ट के लिए जो पॉइंट है यहाँ पे दिया हुआ है, यानी कि अगर हमें यहाँ से पावर आउटपुट लेना है तो इस जगह पर हमें जो तेरह वोल्ट है दोस्तों, तेरह वोल्ट आउटपुट का कनेक्शन यहाँ पे करना है। उसके बाद जो ग्राउंड का कनेक्शन यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ग्राउंड, और ग्राउंड के लिए यहाँ पे एरो मार्क दिया हुआ है, तो ये हमारा हो जाएगा ग्राउंड के लिए, तो ये भी हो जाएगा ग्राउंड के लिए हमारा। और यहाँ पे देखिए ये कनेक्शन भी हमारा ग्राउंड के लिए है, तो ये एक हो गया हमारा तेरह वोल्ट के लिए ये वाला, उसके बाद हमारा हो गया ग्राउंड के लिए ये वाला। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए P W R on off, यानी कि पावर ऑन ऑफ के लिए यहाँ पे एरो दिया हुआ है और यहाँ पे एक जगह छोड़ा हुआ है। तो हमारा ये तीन जो कनेक्शन है यही हमारा ज़रूरत होगा एक एंड्रॉयड मदरबोर्ड को कनेक्शन करने के लिए इस पावर सप्लाई के साथ। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमने बक कन्वर्टर जो कि तेरह वोल्ट से बारह वोल्ट में कन्वर्ट करेगा, तो इसका जो इनपुट का पॉजिटिव और नेगेटिव यानी कि प्लस और माइनस को हम जोड़ देंगे, तेरह वोल्ट के साथ प्लस वाला हम जोड़ देंगे। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए जहाँ पे मार्किंग करा हुआ था तेरह वोल्ट का ये वाला, तो इसके साथ हम इन रेड वायर को जोड़ देंगे। ये हो गया हमारा तेरह वोल्ट का कनेक्शन। उसके बाद ग्राउंड वाला कनेक्शन जो है दोस्तों आप यहाँ पर भी कर सकते हो, यहाँ पर इस जगह पर, और उसके साथ साथ आप जो है इस जगह पर भी कर सकते हो। तो हम यहाँ पे कर देंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा जो वायर हो जो है ये कम लगेगा। ये हमारा ग्राउंड और पॉजिटिव पावर सप्लाई का कनेक्शन हो चुका है। और अब हम करेंगे पावर ऑन ऑफ के लिए। तो पावर ऑन ऑफ के लिए हमने एक अलग से वायर को जोड़ेंगे क्योंकि ये हमारा डायरेक्टली मदरबोर्ड के साथ कनेक्टेड रहेगा, कोई भी बीच में कोई भी बक कन्वर्टर वगैरह नहीं रहेगा। तो यहाँ पे जो हमारा पॉइंट है अभी पावर ऑन ऑफ के लिए, तो यहाँ पे हम एक ग्रीन वायर को जोड़ देंगे। ये रहा, हमने एक ग्रीन वायर को जोड़ दिया हूँ। तो हमारा तीन कनेक्शन हो चुका है, तेरह वोल्ट, ग्राउंड और ये हमारा ऑन ऑफ। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले 12 वोल्ट हम इसके आउटपुट पे चेक करेंगे। ये जो हमने बक कन्वर्टर लगाया हूँ, इस बक कन्वर्टर के आउटपुट पे हमें 12 वोल्ट चेक करेंगे, उसके बाद ही मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन करूँगा, नहीं तो हमारा बोर्ड जो है ख़राब होने के चांसेस रहता है अगर यहाँ पे हमारा 13 वोल्ट सेट करा हुआ है। तो इसको 12 वोल्ट सेट करने के लिए जो नॉब है इसको हम घुमाएंगे इसके अंदर पावर देने के बाद। तो हम क्या करता हूँ, सबसे पहले 12 वोल्ट को सेट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो हमने इस जो बक कन्वर्टर है इसके आउटपुट पर 12 वोल्ट मैंने सेट कर लिया हूँ। और सेट करने के बाद अब बारी आते हैं कि इसके जो आउटपुट है जहाँ से हमारा 12 वोल्ट निकलेंगे, इस 12 वोल्ट के साथ ये जो दो वायर निकला है दोस्तों, ये दो वायर को हम कहाँ पे लगाएंगे वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो हमारा मदरबोर्ड है, इस मदरबोर्ड के अंदर आप यहाँ पे देखिए सीधा सीधा आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे ग्राउंड और 12 वोल्ट। तो ग्राउंड के साथ हम इसको जोड़ेंगे और 12 वोल्ट के साथ हम इस रेड वाले को जोड़ेंगे। चलिए मैं आपको जोड़ के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमारा ग्राउंड और 12 वोल्ट का कनेक्शन वो हो चुका है। और अब बढ़ी आते हैं बी एल करके एक पॉइंट है जो कि पावर ऑन को इनेबल करने के लिए ये पॉइंट हमारा इस्तेमाल होती है। तो इस वायर को भी मैं जोड़ देता हूँ क्योंकि हमने इसको पहले से ही हमने पावर सप्लाई के साथ जोड़ के रखा हूँ, इसीलिए हम बी एल पॉइंट के साथ ये वाला वायर भी हम जोड़ देंगे। देखिए अब हमारा तीनों के तीनों जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। और अब बारी आते हैं इसको टीवी के अंदर इंस्टॉल करना। तो अब हम इस पावर सप्लाई सेक्शन को जहाँ पे लगा हुआ था वहीं पर हम लगा देंगे। उसके बाद ये बैकलाइट का जो कनेक्टर है, इस बैकलाइट का कनेक्टर भी लगा देंगे। उसके बाद हम इसको पेचकस से कस देंगे। और अब बारी आते हैं दोस्तों कि हमें इसको फिक्स कैसे करना है, क्योंकि हमारा जो स्पीकर्स है, स्पीकर्स भी हमें इस मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन करना है। तो इसका जो स्पीकर का जैक है, ये रहा जैक, और ये स्पीकर का जैक यहाँ पे लगेगा। तो हम चाहता हूँ कि इस मदरबोर्ड को यहाँ पे इंस्टॉल करना। तो यहाँ पर इंस्टॉल करने के लिए अगर हम सीधा सीधा ऐसे ही इंस्टॉल कर देंगे तो ये नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसका पीछे जो यहाँ पे पावर सप्लाई वगैरह दिया हुआ है शॉर्ट होने के चांसेस रहेगा। इसलिए हम क्या करेंगे, एक प्लास्टिक बॉक्स को मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ इसको इंस्टॉल करने के लिए। उससे पहले ये जो हमारा बैक कन्वर्टर है, इस बैक कन्वर्टर को मैं यहाँ पर सेट करने वाला हूँ। और यहाँ पर सेट करने के लिए हमारे पास डबल साइड टेप है। इस डबल साइड टेप को मैं इसको फिक्स करने के लिए इस्तेमाल करता हूँ। जल्दी से मैं थोड़ा सा काट लेता हूँ। ये हमारा डबल साइड टेप बहुत ही पावरफुल है, तो हम इसको यहाँ पे लगाता हूँ। और इसको लगाने के बाद यहाँ पर अच्छे तरीके से फिक्स कर देंगे। ये यहाँ पर हमारा फिक्स हो चुका है और ये अब छूटेगा नहीं यहाँ से। उसके बाद हमारा अगला जो स्टेप्स होते हैं दोस्तों कि ये जो देखिए एक बॉक्स है और बॉक्स के पीछे मैंने यहाँ पे डबल साइड टेप चिपका के रखा हूँ। तो इस मदरबोर्ड को हम यहाँ पे डालेंगे और डालने के बाद इस बॉक्स को यहाँ पे मैं फिक्स करूँगा। तो इस बॉक्स को यहाँ पर फिक्स करने से पहले मैं जो पीछे का टेप है, इस टेप को भी मैं उठा लेता हूँ और अब मैं इसको यहाँ पे परमानेंटली फिक्स कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए हमारा बॉक्स परमानेंटली फिक्स हो चुका है, ये अब उठेगा नहीं। इसके बाद हम दो काम करेंगे, इसका स्पीकर्स का कनेक्शन करेंगे और स्पीकर्स का कनेक्शन करने के लिए मैं एक दूसरा प्रोसेस फॉलो करने वाला हूं, क्योंकि यहाँ पे जो कनेक्टर लगा हुआ है ये कनेक्टर हमारा यहाँ पे नहीं जाएगा, क्योंकि ये हमारा 2.5 mm का कनेक्टर है और ये हमारा 2 mm का कनेक्टर है। तो इसके लिए मैं ये जो जैक है इस जैक को मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ यहाँ। तो सबसे पहले मैं इस चीज़ को यहाँ पे फिक्स कर लेता हूँ।
और इसको फिक्स करने के लिए मैं दो स्क्रू को भी इस्तेमाल करने वाला हूँ। यहाँ पर स्क्रू लगाने के लिए जगह दिया गया है और एक स्क्रू मैं यहाँ पे लगाऊंगा। ये हमारा दोनों स्क्रू लग गया। और अब मैं इसका स्पीकर का कनेक्शन यहाँ पे ये चल जाएगा और यहाँ पे ये चल जाएगा। तो मैं दोनों स्पीकर्स को निकाल के इसको सीधा सीधा मैं सोल्डर कर दूंगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने इस जे एस टी कनेक्टर को इन दोनों स्पीकर्स के साथ झलाई कर दिया हूँ, यानी कि कनेक्ट कर दिया हूँ। अब जहाँ पे जो स्पीकर्स लगा हुआ था मैं वहाँ पे इसको प्लेस कर देता हूँ। प्लेस करने के बाद ये जो कनेक्टर है, इस कनेक्टर को हम स्पीकर्स के जगह लगा दिया हूँ। तो हमारा ये जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। और अब मैंने इसके साथ एक एल बी डी एस केबल को लगाना पड़ेगा। और ये एल बी डी एस केबल आप देखिए हमारे इस टीवी के अंदर 236 नंबर का पैनल लगा हुआ है, जो कि इनोलक्स कंपनी का है। यहाँ पे देखिए इनोलक्स भी दो सौ छत्तीस बी जे वन, इसका अगर पैनल आपके टीवी के अंदर लगा हुआ है सेम नंबर का, तो आपको ये जो ये जो एल बी डी एस केबल है, इस एल बी डी एस केबल की आपको ज़रूरत पड़ेगी, जो कि राइट साइड पावर है और पाँच पेयर का है। यहाँ पे जो है इस साइड से इस तरीके से लग जाएगा पैनल के साथ। और पैनल के साथ लगने के बाद ये कनेक्टर हमारा Universal Motherboard के साथ इस तरीके से लग जाएगा। ये लग गया। और लगाने के बाद आपको यहाँ पे जंपर जो देख रहे होंगे, इस जंपर के अंदर जो 12 वोल्ट के लिए पॉइंट दिया गया है बीच वाला, उसे 12 वोल्ट के साथ आपको सेट करना होगा, क्योंकि हमारे जो पैनल है बी दो सौ छत्तीस नंबर का, ये पैनल हमारा 12 वोल्ट पर चलती है, इसलिए हमने 12 वोल्ट पर इसको सेट कर दिया। तो हमारा सारे कनेक्शन हो चुका है। और अब हमारे को और एक कनेक्शन करना पड़ेगा जो कि इसका I R कनेक्शन होगा। और I R कनेक्शन के लिए मैं इसके साथ जोड़ने वाला हूँ जो पहले से I R लगा हुआ है। मैं देखता हूँ कि ये जलता है कि नहीं। अगर नहीं जलेगा तो इसके जगह पे मैं दूसरा कोई चीज़ को जलाऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए मैं एक बार इसको टेस्ट कर लेना चाहूँगा कि ये चल रहा है कि नहीं। तो इसके लिए ये जो हमारा सेंसर है, उस सेंसर को मैं यहाँ पे लगाऊंगा और लगाने के बाद मैं एक बार चालू करके देखूंगा कि हमने अभी जो कनेक्शन वगैरह करा हूँ, ये सारे कनेक्शन हमारा सही सलामत हुआ है या नहीं। तो अब मैं इसके अंदर पावर देता हूँ और पावर देने के बाद एक बार चालू करके देख लेता हूँ कि हमारा टीवी जो है ऑन होता है या नहीं। इसके अंदर पावर देने के लिए ये हमारा पावर कॉर्ड यहाँ पे लग गया। और ये पावर कॉर्ड लगने के बाद मैं इसको लगा देता हूँ हमारे इस एसी लाइन पर और दिया स्विच। और स्विच को देने के बाद आप यहाँ पे देखिए जो हमारा बक कन्वर्टर था, इस बक कन्वर्टर के अंदर एक इंडिकेटर जल रहा है। और अब यहाँ पे देखिए ये भी इंडिकेटर चल रहा है। और हमारा अब चलिए मैं देख लेता हूँ कि हमारा ये जो कनेक्शन और जो इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं। अभी मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ।
तो आपने देख लिया दोस्तों कि हमारा टीवी सक्सेसफुली ऑन हो चुका है। और अब बारी आती है जो हमारा सेंसर है, इस सेंसर को हम यहाँ पे लगाएंगे कैसे। तो इसके लिए यहाँ पे जो ये पहले से लगा हुआ है इसके नीचे हम इसको डाल देंगे ताकि इसका जो इंडिकेटर है वो भी दिख जाए और इसका सेंसर है वो भी काम करना लग जाए। तो इसको यहाँ पे मैंने लगा दिया और लगाने के बाद हमारे पास सबसे बड़ी जो दिक्कत आती है दोस्तों, इसका इनपुट हम कैसे करेंगे एच डी एम आई और ए वी से, क्योंकि हम तो इसको अंदर लगाया हूँ। तो मैंने कस्टमर से बात करा हूँ तो इसके जो अंदर जो पीछे का साइड ढक्कन है इसके अंदर अगर बाहर हम इस बोर्ड को लगाएंगे तो वो दीवार पे लटकाना तो बहुत ही मुश्किल हो जाती है। तो कस्टमर ने जो बताया कि इसके अंदर से जो एक वायर निकाल दीजिए, ये भी के लिए भी आप निकाल सकते हो, एच डी एम आई से भी आप निकाल सकते हो। तो जो जिस कस्टमर का टीवी है उसके पास जो सेट टॉप बॉक्स है वो सेट टॉप बॉक्स हमारा एच डी एम आई से चलती है। तो हम क्या करेंगे, एक एच डी एम आई बॉक्स जो है, ए, ए, एक एच डी एम आई जो वायर हम लेंगे और इस एच डी एम आई wire को हम इसको लगाएंगे और इसके अंदर से हम बाहर निकाल लेंगे। और ये जो चीज़ है दोस्तों, हमने कस्टमर से बात कर रहा हूँ, अगर आपके पास ये टीवी है और उस टीवी को आप Android TV में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप इस मदरबोर्ड को बाहर भी लगा सकते हो, बाहर भी लग जाएगा। इसका जो ढक्कन है इसके ऊपर इस तरीके का जो ढक्कन आती है ये लग जाती है इस तरीके से, तो बाहर लगा दोगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंगे। लेकिन कस्टमर ने जो बताया कि इसके अंदर से एक वायर को निकालने के लिए, तो मैं इसके अंदर से इस तरीके से मैं एक वायर को निकाल लूँगा। और आप चाहे तो इसके अंदर से दो तीन टाइप का आप वायर को निकाल सकते हो। एक तो आप ये वाला निकाल सकते हो एच डी एम आई, आप ये भी, भी निकाल सकते हो। और उसके साथ साथ आपके मन में अगर कोई दूसरा कोई ख्याल हो, आप चाहते हो इसके अंदर जो यू एस बी कॉर्ड है दोस्तों, ये यू एस बी कॉर्ड भी आप निकाल सकते हो। यहाँ पे देखिए एक जैक दिया गया है, इस जैक के मदद से आप एक यू एस बी भी निकाल सकते हो। ये जैक इसीलिए दिया गया है, अगर ये जैक कहीं पे भी आप सेट कर रहे हो तो ये अगर आपको पीस में नहीं आ रहा है तो इसके चार वायर के मदद से आप अलग से एक एक्सटर्नली यूएसबी कॉर्ड को लगा के आप जो है पेन ड्राइव से कुछ भी चला सकते हो। चलिए अब मैं इसको असेंबल कर देता हूँ और असेंबल करने के बाद इसके अंदर आपको वीडियो और साउंड चला के दिखाता हूँ, मूवी चला के दिखाता हूँ, वाईफाई चला के भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो हमारा टीवी जो है अभी कंप्लीट Android TV में कन्वर्ट हो चुका है, हमारा ये normal tv. चलिए अब मैं इसको फाइनल टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसके अंदर नेट यानी कि यूट्यूब चला के दिखाने वाला हूँ, उसके बाद मैं इसको सेट टॉप बॉक्स या दूसरे चीज़ के ज़रिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसके अंदर मैं पावर सप्लाई यहाँ पे इनपुट करता हूँ और पावर सप्लाई इनपुट करने के बाद मैं इसको जो स्विच है उस स्विच को ऑन करता हूँ। चलिए स्विच को ऑन करने के लिए मैंने स्विच को ऑन कर दिया और स्विच को ऑन करने के बाद आप देखिए हमारा टीवी जो है स्टैंड बाय से अभी रिलीज नहीं हुआ है, तो हम इस रिमोट को इस्तेमाल करेंगे इसको स्टैंड बाय से रिलीज करने के लिए। और जो इंडिकेटर है दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे देखिए रेड एलईडी जल रहा है। अभी मैं इसको रिमोट को प्रेस करूँगा और स्टैंड बाय से ये रिलीज हो जाएगा। अभी स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और आप देखिए यहाँ पे हमारा स्मार्ट टीवी लिखा आ चुका है। और इसके बाद हमारा जो एंड्रॉयड का सिस्टम है ये भी हमें दिखने को लग जाएगा। तो पीछे का लाइट को मैं बंद कर देता हूँ।
देखिए दोस्तों, अभी ये हमारा Android TV में बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और इसको बूटिंग होने के लिए समय लगेगा। तो आप अगर इस मदरबोर्ड को परचेस करना चाहते हो तो हमारे ऑनलाइन स्टोर से परचेस कर सकते हो, बहुत ही कम कीमत के अंदर आपको मिल जाएंगे। देखिए अब हमारा ये टीवी सक्सेसफुली चालू हो चुका है। आप चलिए मैं आपको इसके अंदर यूट्यूब चला के दिखाता हूँ आपको। ये रहा हमारा यूट्यूब और यूट्यूब को मैंने एंटर करा और देखिए हमारा यूट्यूब ओपन हो चुका है। चलिए दो तीन गाना भी सुन लेता हूँ, क्योंकि हमारे ये जो टीवी है ये अगर कोई दूसरा गाना चलाएंगे तो कॉपीराइट आने के चांसेस रहता है। तो हमारा ही जो ये जो वीडियो है, इस हमारा ही वीडियो को चला के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा वीडियो, ये हमने दो हफ्ता पहले डाला था इसी वीडियो को।
डेटॉल में जर्म डिफेंस इसकी क्या जरूरत है?
देखिए साउंड वगैरह बिल्कुल सही है।
हाँ, क्या जरूरत है?
ये देखिए दोस्तों, फीडबैक सर्किट का एक मॉड्यूल है और ये मॉड्यूल हर एक टेक्नीशियन के लिए बहुत ही वरदान जैसा होती है।
देखिए हमारा ही ये साउंड।
जब हमारे LCD.
तो देखिए दोस्तों, हमारा ये टीवी जो है सक्सेसफुली Android TV में कन्वर्ट हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो सारे जो इंटरफेस है इसका, ये एंड्रॉयड का इंटरफेस है। आप इसके अंदर गेम्स वगैरह, यूट्यूब सब कुछ आप चला सकते हो, नेटफ्लिक्स, उसके बाद गूगल प्ले सब कुछ आप इसके अंदर चला सकते हो। हॉटस्टार वगैरह भी, Android TV भी आप चला सकते हो। और तो और Android TV के अंदर जो भी चीज़ होते हैं वो सारे काम इसके अंदर कर सकते हो। इवन आप इसके अंदर अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्क्रीन है उस स्क्रीन को भी आप शेयर कर सकते हो। यहाँ पे मीराकास्ट का ऑप्शन इसके अंदर इनबिल्ट है और काफ़ी अच्छे से ये मीराकास्ट वाला जो ऑप्शन है काम करता है। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा इस वीडियो को, और अगर आप इसी तरीके का वीडियो को और भी आगे आने वालों दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए विश you all the best.